हलो स्टुडेंट्स मैं हूँ राम शुरूप जानी और आप देख रहे हैं आपका इस्टुडी चनल आ रहे सकेडमी तो इस्टुडेंट्स वीडियो की से से में मैं आज बात करने वाला हूँ फिजिक्स ऑनलाइन टेस्ट नमबर थाइड की इसमें मैं आपको 20 कुशन करवा हूंगा जो सारी कुशन ठीयोरी वेस होंगे क्योंकि यह आपका एक ओनलाइन टेस्ट है जिसमें मैं नहीं चाहता कि कोई बड़ा कुशन जो नुमेरिकल टाइप पर आता है बड़ा कुशन आ बोक्स में जरूर चलिकना है तो उसे पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है तो इस ट्रेंट्स अगर पहली बर चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लिजिए यैसे वीडियो में रोज आपके लिए कर आता हूं तो चलिए इस ट्रे चलिए यार को सब्सक्राइब करने के लिए ऊकलिए जाता है तो आपका इंसार पर आंसे डी स्रेंट्स कर गेपर अपर एंस ट्रेंट यापकर नहीं से ट्रुप्षटण मिलेगा नेक्स कुशन देखिए नेक्स कुशन आपका क्योशिट एक हो अमंग धू डेवलविंग टेकनोलोजी ऑफ ऐंडरग्राउट नुक्लियर एक्सपोरेज़न यापे अंडरग्राउड जो nuclear explosion था उसके लिए कौन से साइंटिस्ट को उसका स्रेज आता है तो option में देखिए यहां पर option 8 Dr. Homie Jangir Bhabha, option second आपका B, Vikram Sarabhai, then option C आपका, option C दे रहे हैं यहां पर Dr. Raja Raman and option D दे रहे हैं Dr. P. K. Languzen इसमें देखिए इसमें right answer आपको मिल गया होगा, अगर याद नहीं answer तो answer में reveal करता हूँ इसका, इसका right answer होगा है हमी जांगीर Bhabha, option A right answer के रूप में आपको क्लिक करना है, next question देखिए strengths, कापी अच्छा question है, question number third आपका, question number third है, which among the following types of call, product most heat of per unit, strength बहुत important question है, कि कौन सा कोईला नीचे दिया गया है, उनमें से, जो सबसे ज़्यादा heat produce करता है, heat उत्पन करता है, उसमें उत्पन करता है, option यहाँ पर मिलेंगे, आपको first option है call, second option है आपका link night, third option है, anthracite and fourth option है pit, तो होगा, आपका option C, option C anthracite है, कोईले का best, top quality का कोईला होता है, इसमें सबसे ज़्यादा heat उत्पन होता है, उसमें उत्पन होती है, next question, आपका question number four, question number four, question number four, which among the following waves is used to communications by artificial satellite, strength बहुत important question है, artificial satellite कृत्री में उपकरा होते हैं, उनके द्वारा कौन सी तरंगों का प्रियोग, communication system यानि संचार तंत्र में किया जाता है, option A, microwave, option B, radio waves, and option C, AM, amplitude modulation बोलते हैं इसको, and option D, frequency of 101 series, तो strength right answer जल्द से क्लिक कर लिजिए, और पेपर में लिख लिजिए, और यह अभी तक वीडियो को या लाइक निक है, तो वीडियो को लाइक कर लिजिए, वड़ाबट क्योंकि आपके इसके पैसे नहीं लगेंगे, ना मेरे को इससे पैसे मिलने वाड़े, तो strength video को लाइक कर लिजिए, इसे मुझे क्यों motivation मिलेगा, नया वीडियो बनाने के लिए, तो right answer strength में reveal करते हूं, उसका right answer होगा, option A, option A, microwave, microwave होती है, सुक्सम तरह के होती है, उनका प्रियोग यहाँ पे communication system में किया जाता है, next question, question number 5, question number 5 है, what is found in frequency modulation, frequency modulation, जिसको बना बलते है, आवरती modulation, उसमें क्या पाया जाता है, किसको fix करते हैं, किसको change करते हैं, यहाँ पे option A में fixed frequency, आवरती को fix कर दिया जाता है, option B, fixed dimension, option C, आपका change in frequency and dimension, दोनों को change करें, and option D, change in dimension only, तो इस ट्रंड देखिए, right answer आपको मिल गया होगा, इसका, right answer आपने, अगर question आता है, तो लिख लिया होगा, answer में इसका reveal करता हूँ, इसका right answer होगा, option A, fixed frequency, इसमें आप frequency होते है, जो आवरती होते हैं, इसको fix कर दिया जाता है, next question, question number 6 है, question number 6 है, when the speed of car is doubled, then the what will be breaking force of car to stop in the same distance, यह कह रहा है कि यादी कार की जो speed है, उसको double कर दिया जाए, तो जो breaking force होगा, car का, उसको रोकने के लिए, वो उसी distance पे, same distance पे, कितना होगा, तो इसको, जो velocity होता हो, उसका square आता है, इसमें, तो वी square आने की वज़ए से जब उसको double कर हो जाएगा, मतलब four times हो जाएगा, तो अगर right answer की बात करते हैं, तो आपने side लिख लिया होगा, बट नहीं लिखा, तो मैं answer इसका reveal कर देता हूँ, इसका answer आएगा, option a four times हो जाएगा, वेक, velocity है, उसका all square होने की वज़ए से, तो four times हो गया, option a right answer की रूप में, next question, आपका question number seven है, question number seven है, the dimension of which of the following is the same as that of impulse, कौन से की जो वीमा है, कौन से निचे जो अवियों देगे, उनमें से कौन से की वीमा, कौन सी राचिया उनकी वीमा, same है, किसके impulse यानि, आवेक की, तो इसके आवेक की वीमा किसके बराबर होती है, option a volume आएतन के, option b momentum समयं के, option d change in the rate of momentum, समय आपने लिक लिया होगा, right answer, बहुत अच्छा क्यूशन है, बार बार SSR में, double a question, repeat हो रहा है, right answer में बताता हूं, इसका, right answer होगा, option b momentum, momentum है, वो impulse के बराबर, डाइमेंसर रखता है, दोनों की डाइमेंसर समय होती है, next question, आपका question number eight है, question number eight मिलेगा, आपको, यह आपका question number eight, देखिए, question number eight है, which among the following is the fundamental quantities, बहुत अच्छा question इस्ट्रेन से, fundamental quantities कौन सी है, निचे देगे, option में से, option a volume, option b time, option c, आपका velocity, and option d force, तो fundamental जो, मूल आपकी रासिया है, fundamental quantities है, उसमें आपको नज़राएगा, right answer मिल गया होगा, मैं answer reveal करता हूं, option b time, time यहाँ प का right answer होगा, next question, question number nine, question number nine, if the diameter of a kepler is doubled in the rise of water, it will be, अगर किसी kepler में बात करते हैं, तो उसमें अगर उसका diameter, उसका व्यास double कर दिया जाए, तो उसमें जो water उपर चड़ता है, पानी उपर चड़ता है, उसका कितना हो जाएगा, बढ़ जाएगा, गट जाएगा, यहाँ पर option option में दे रखें, option A, two times, option B, half, option C, four times and option D, not change, तो इसका right answer आपको मिल गया होगा, इसका answer में रिविल करता हूँ, right answer होगा, इसका half, क्योंकि आपने उसको diameter को change किया है, बढ़ाया है, तो उसका height 30 side तक वो water उपर चारा था, अब हाप ही हो जाएगा, उसका आदा हो जाए, क् आपने diameter उसका change कर दिया, बढ़ा दिया, व्यास बढ़ा दिया, okay, next question आपका strength, question number 10, एक बार फिर से बोलना चाहूंगा, यार, strength आपने अगर आप तक वीडियो को लाइक नहीं किया, तो वीडियो को लाइक कर लो, चैनल पर पहली बार आए, तो चैनल को subscribe कर लो, क्योंकि यहां पर मिलेगी आपका top class physics की preparation, next question की बात करते है, question number 10, why the needle of iron swing on the water surface when it is kept gently, जब किसी needle को सुई को, जल के उपर swing कर वाय जाता है, रखा जाता है, अराम से, अच्छे से, तो वो उपर swing करती है, तेरती है, ऐसा क्यों होता है, क्या रिजन इसका, तो option देखिए, यहां पर option the density of needle is less than the water, that of water, then option C आपका due to surface tension and option D due to its shape, इसके आकार के कारण, तो इसका आपने किलियर कर लिया होगा, needle जल पे तेरती है, सुई जल पे तेरती, इसका कारण क्या है, इसका यह की बहुत बढ़ा region है, option C due to surface tension, प्रस्तनाव के कारण इसा होता है, जिसके सुई उसके उपर तेर पाती है, अगर अच्छे से अपने उसको रखते हैं, तो, next question, question number 11, strength काफी अच्छा question है, question number 11, the mass of star is two times of the mass of sun, how it will come to an end, कि कह रहा है कि कोई star है, उसका mass है, वो सूरी इसमेल सन से ज्यादा है, double है, तो how it will be come to end, तो इसमेरे कि option A, neutron star, option B, black hole, option C, white dwarf, and option D, red giant, तो इसके अगर right answer की बात करते हैं, तो right answer में इसका clear कर देते हूं, आपके, right answer होगा, इसका option A, neutron star, यहाँ पर right answer की रूपए आपको click करना है, next question, question number 12, question number 12, question number 12, question number 12, rain drops fall from the great height, बहुत उचाई से जो rain की जो उन्दे होती, जलके उन्दे होती हो गिरती है बारिस में, which among the following statements is true regarding it, कौन सा statement जो उनके लिए सही बैठता है, सही आता है, देकि option A, they fall with that ultimate velocity, which are the different for different droplets, option B, they fall is with the same ultimate velocity, option C, their velocity increase and they fall with different velocity on the earth, and option D, their velocity increase and they fall with the same velocity of earth, यह जो जो जलकी बूंदे गिर रही है, उनके लिए आपको मिल गया होगा, right answer होगा, इसका option A, they fall with that ultimate velocity, उनका ultimate velocity होता है, उसके साथ गिरती है, which are different for different droplets, अलग अलग जो जो जलकी बूंदे होती है, उनके लिए अलग अलग होता है, यह आपका राइट स्टेट मेंट आएग यह काम करती है, option A, Magnetic Imager Making, option B, Thermal Image Making, option C, Electrostatic Image Making, and option D, आपका Electromagnetic Image Making, तो इस्ट्रेंड से, Photostate Machine जो है, वो किसी दान पर कार्य करती है, आंसर मिल गया होगा, आपको, एट आंसर स्ट्रेंड इसका option C, Electrostatic Image Making, option C, आपका राइट आंसर यहां पर आपको लेना है, तो इस्ट्रेंड राइट आंसर आपने लिख लिया होगा, क्योंकि आप जरूर से अपना स्ट्रेंड इसकोर कमेंट बॉक्स में दोगे, वन किलोवाट आवर इस इक्वल टू, इस्ट्रेंड राइट आवर इस इक्वल टू, आप्शन A, 6 Megajoule, आप्शन B, 8 Megajoule, आप्शन C, 2 Megajoule, आप्शन D, 0 Megajoule, तो इस्ट्रेंड राइट आंसर आपने निकाल लिया होगा, इसका हाल कर लिया होगा, डायरेक्ट भी याद रखते हैं बच्चे, बहुत अच्छी बात है, डायरेक्ट याद रहता है आपको तो, इस्ट्रेंड इसमें जब बात करते हैं, एक किलोवाट आवर, जिसको उपन यूनिट में कनवर्ट करते हैं, एक यूनिट का मांज, जब जूल में कनवर्ट करने जाते हैं, तो 3.6 x 10 to the power, 6 ले ले लेते हैं, तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपको मिलने वाला है, वो राइट आंसर के रूप में बात करते हैं, तो लगबग बात करते हैं, तो आपका जो राइट आंसर के रूप में मिलेगा, वो मिल जाएगा, आपका आपका, आपका, 6 मेगा जूल के रूप में, तो आप इसको सॉल कर सकते हो, राखना चाहों तो डारेक्ट भी याद रखते हैं बच्छे इसको, नेक्स क्यूशन क् 15 देखिए, वाट इस दे मिनीमम एसकेप वेलोसिटी रोकेट वी लॉंस्ट इन्ट इन्ट इस पेस, रोकेट को कौन सी वेलोसिटी होगी, उसकी नियूंतम जाते, उससे स्पेस में उसको क्या लॉंच किया, जा सके, राइट आंसर देखिए, ऑप्शन सोरी, ऑप्शन दे इसका उप्शन सी, ऑप्शन सी में 11.2 km पूरा पूरा लेते हैं, किलोमेटर पर सेकिंड आ जाता है, यहां पर 11 km दे रहे हैं, कोई बात नहीं, ऑप्शन सी राइट आंसर की रूप में क्लिक कर दीजिए, लैक्स क्यूसन, क्यूसन नमबर 16 इस तरह ने देखिए, विच उ सामने जो देखते हैं, उसके बाद में देखिए, ऑप्शन सी, इन लाइट रेंफॉल, विफेस सन, और ऑप्शन दीए, इसका रिमेनिंग किलियर, एंड शन इस एट लावर पॉजिशन इन दे इसकाई, तो इस ट्रेंड से, जब इंदर दूरुस बनता है, तो सूरी हमार बीचे रहता है, एंड विफेस रेंड्रोप, सहम रेंड्रोप को देखते हैं, अपने आखों के सामने, नेक्स्ट क्विशन, क्विशन नमर 17, क्विशन नमर 17 ने स्ट्रेंड देखिए, दे स्प्रिंटिंग ऑफ डिफरेंट कलर ओफ लाइट इन दे प्रिज्म के द्वार रंगों का जो अलगले पार्ट में बटना जिसको अपन विख से पन बोलते हैं, उसके लिए ऑप्षन ए कि क्या बोलेंगो, उसको रिफ्रेक्शन ऑफ लाइट, ऑप्षन ऑफ लाइट, ऑप्षन ऑफ लाइट, तो इस्ट्रेंड आप्शन ऑफ लाइट, आपने क्लिक कर आएगा नेक्स क्यूशन क्यूशन नमर 18 क्यूशन नमर 18 एट इन एब उट विल सबमर्ज वें इट से डिस्प्लेज वाटर इक्वल टू इट ओवन जो बोट को पानी में उतार जाता है तो वो डिस्प्लेज करती है वाटर को कितना करती है देखिए ऑफसर एवल्यूम ऑप डिस्प्लेज कर देती है तो आप्सन भी हो गया नेक्स क्यूशन क्यूशन नमर 19 क्यूशन नमर 19 ने टूवेश्ट इच अप टू वेव इच ओफ एंप्रिटूड ओफ फाइप एम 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 एंड फ्रिक्वेंसी टैन है ट्रेवलिंग इन अपोजिट डिरेक्शन विट स्पीड ओफ टू एम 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 बिट्वीन एडिसेंट एंड मॉन नॉट इस तो यहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा जीरो आपके लिए ओम वर्क के लिए दे रहा हूं आप उनका कुशन अलाल करिये देखिये बुक्स में देख लीजिए बट इसको प्रकर करके मेरे को आपको कमेंट बॉक्स में उनक्यूशन के साथ में दीजिए नेक्स्ट विशन और लास्ट विशन आज गामारा कुशन में 20 क क्यों कि आपको कर वाएं जिनमें दो कुशन आपके होंवर्क के लिए यह माल लीजिए बाकि एठारा कुशन में ने सॉल्व करवा दिए तो इसको और मिला के मेरे को कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिए तो इस ट्रंस वीडियो को लाइक कर दीजिए कमेंट कर दीजिए अपने दोस्तों के पास पहली बाव चैनल पर आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और मिलते एक नए प्रेक्टिसेट के साथ तब तक के लिए जय इन जय बारत बंदे मात्रम